जै माता दी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सौंबार ब्रत की कथा और ये कथा इस परकार है किशी नगर में एक धनी बैपारी रहता था दूर दूर तक उसका बैपार फैला हुआ था नगर के सभी लोग उस बैपारी का समान करते थे इतना सब कुछ संपन होने क के बाद भी वह बैपारी बहुत दुखी था क्योंकि उसकी कोई संतान नहीं थी जिस कारण अपने मित्य के पस्चाद बैपार के उत्तरादिकारी की चिंता उसे हमेशा सताती रहती थी कुछ प्राप्ति की इक्षा से बैपारी प्रतेक स्वंबार भगवान शिप की ब्रत पूजा किया करता था और शाम के समय सिप मंदिर में जाकर सिवजी के सामने घी का दिपक जलाया करता था उसकी भक्ति देखकर मापारवती प्रेसन हो गई और भगवान सिप से उस पेपारी की मनोकामना पूर्ण करने का निवेधन किया भगवान शिप बोले इस अंसार में सबको उसके कर्म के अनुसार ही फल की प्राप्ति होती है जो प्राणी जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल मिलता है सिप जी दोरा समझाने के बाप जुद मापारवती नहीं मानी और उस पेपारी की मनोकामना पूर्टी हेत वे सिप जी से बार बर अन्रोध करती रही अन्तित है माता के आगरे को देखकर भगवान भोले नाथ को उस पेपारी को पुत्र की प्राप्ति का वर्दान देना पड़ा वर्दान देने के पस्चाद भोले नात मापारवती से बोले आपके आगरे पर मैंने पुत प्राप्ति का वर्दान तो दे दिया परन्तु इसका पुत्र 16 वर्ष से अधिक समय तक जीवित नहीं रहेगा उसी राद भगवान शीप उस वेपारी के सोकर में आये और उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बदलाई भगवान के बरदान से वेपारी तो खुश हुआ लेकि पुत्र की अलपायों की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया वेपारी पहले की तरह सौंबार के दिन भगवान शीप का बेधिवत वर्द करता रहा कुछ महीनों के बाद उसके घर एक अती सुंदर बालक ने जनम लिया और घर में खुशिया ही खुशिया भर गई बहुत धुमधाम से पुत्र जनम का समारूम मनाया गया परनतो वेपारी को पुत्र जनम की अधी खुशी नहीं थी क्योंकि उसे पुत्र की अलपाईयों के रहस्य का पता था जब पुत्र वारावर्श का हुआ तो वेपारी ने उसे अपने मामा के साथ पढ़ने के लिए बारानसी भीज दिया लड़का अपने मामा के साथ सिक्षा प्रापती हितु चल दिया रास्ताय में जहां भी मामा भांजा विश्राम हितु रुकते वहीं यग करते और ब्रामनों को भोजन करवाते लंबी यात्रा के बाद मामा भांजे एक नगर में पहुँचे उस दिन नगर के राजा की कन्या का विभा था जिस कारण पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर भरात आई लेकिन बर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण बहुँच इंतित था उसे भैठा कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा विभा से इंकार ना कर दे इससे उसकी बदनामी भी होगी जब वर के पिता ने मैपारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्तिक में इविचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूला बना कर राजकमारी से विभा करा दो विभा के बाद इसको धन देकर विधा कर दूँगा और राजकमारी को अपने नगर ले जाओंगा वर के पिता ने लड़के के मामा से इस समंद में बात की मामा ने धन मिलने के कारण लालच में वर के पिता की बात को स्विकार कर लिया लड़के को दूले का वस्तर पहना कर राजकुमारी से विभा करा दिया राजकुमारी ने बहुत सारा धन दे कर राजकुमारी को विधा किया शादी के बाद लड़का जब राजकुमारी के साथ लोट रहा था तो वैस सोच वैस सच नहीं छिपा सका और उसने राजकमारी की ओड़नी पर लिख दिया राजकमारी तुमारा विभा मेरे साथ हुआ है मैं तो वारनसी पढने जा रहा हूँ और अग तुम्हें जिस नव्यों की पत्नी बनना failure काना है जब राजकमारी ने अपनी ओडनी पर लिखा was पढ़ा उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया राजा को जब ये सब बातें पता लगी तो उसने राजकमारी को महल में ही रख लिया उदर लड़का अपने मामा के साथ वारानसी पहुच गया और गुरुपल में पढ़ना शुरू कर दिया जब उसकी आयू शोलावर्स की हुई तो उसने यग किया यग किस माप्ती पर ब्रामनों को भोजन कराया और खूब अनवस्त्र दान किये रात हुआ अपने शैनकक्ष में सो गया शिव के बरदान के अनुसार शैनवस्ता में ही उसके प्राण पखीरू उड़ गए सुरदेवर मामा मृत भांजे को देखकर रोने पीटने लगे आसपास के लोग भी एकात होकर दुख प्रकट करने लगे लड़के के मामा के रोने विलाब करने के स्वर समीव से गुजरते हुए भगवान शिव और माता पारवती ने भी सुने माता पारवती ने भगवान से कहा प्राण नात मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति को कष्ट दूर करें भगवान शिव ने माता पार्वती के साथ अद्रिशी रूप में समी पाकर जाखा देखा तो बोले नाथ माता पार्वती से बोले यह तो उसी विपारी का पुत्र है जिसे मैंने 16 वर्ष की आयू का वरदान दिया था इसकी आयू पूरी हो गई है माता पार्वती के आगरे पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वरदान दिया और कुछी पर्मेव है जीवित हो उठा सिक्षा शमाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की और चल दिया या किस माप्त होने पर राजा मामा और लड़के को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सारा धन दिया वस्तर आदी देकर राजकमारी के साथ विदा किया इधर भूके प्यासे रहकर बेपारी और उसकी पतनी बेटे की प्रतिक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिक्षा प्रतिक्षा कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मित्यों का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण त्याग देंगे परनतु जैसे ही उसके बेटे के जीवित वापस लोटने का समाचार सुना तो बहुत प्रसंद हो गए मैं अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्र बदू राजक्मारी को देखकर उसकी फुसी का ठिकाना ना रहा उसी रात भगवान श्रीव ने बेपारी के सोफर में आकर कहा हेश रिष्टी मैंने तेरे सौंबार के वरत करने और वरत कधा सुनने से प्रसंद होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है पुत्र की लंबी आयू जान का विपारी बहुत प्रसंद हुआ शिब भक्त होने तका सौंबार का वरत करने से विपारी की सभी मनुकामनाई पूर्ण हुई इसी प्रकार जो भक्त सौंबार का विदीवत वरत करते हैं और वरत कथा सुनते हैं उसकी सबी अक्षाइं पूरी होती है और इस परकार समबार की वरतकाथा समाप्त हुई